साथियों, हमारे हाँ जब मंदीर के भवन का निर्माण होता है, तो शुरू में उसका आधार सिर्फ एट पत्थर ही होता है, कारिगर, सिल्वकार, सभी के परिशम से मंदीर के भवन का निर्माण पुरा होता है, लेकिन वो भवन एक मंदीर तब बनता है, उसमें पुर्णता तब आती है, जब उसमें प्राण प्रतिष्ठा होती है, प्राण प्रतिष्ठा होने तक वो सिर्फ एक इमारत ही रहता है, साथियों नया सौसद भवन भी बन कर तो तयार हो जाएगा, लेकिन वो तब तक एक इमारत ही रहेगा, जब तक उसकी प्राण प्रतिष्ठा नहीं होगी, लेकिन ये प्राण प्रतिष्ठा किसी एक मूर्ती की नहीं होगी, लोग तंत्र के इस मंदीर में, इसका कोई विदा विदा विदान भी नहीं है, विदी विदान भी नहीं है, इस मंदीर की प्राण प्रतिष्ठा करेंगे, इसमें चुनकर आने वाले जन प्रतिष्ठी, उनका समर्पन, उनका सेवाभाव, इस मंदीर की प्राण प्रतिष्ठा करेंगे, उनका आचार, विचार, व्यहवार, इस लोग तंत्र के मंदीर की प्राण प्रतिष्ठा करेंगे, भारत की एकता अखंता को लेकर किये गए उनके प्रयास इस मंदीर की प्रान प्रतिष्टा की उर्जा बनेंगे जब एक एक जन प्रतिदी थी अपना ज्यान अपना कौशल्य अपनी बुद्धी अपनी शिक्षा अपना अनुभव पूर्ण रुप्षे यहां निचोर देगा राष्ट्र हित्म निचोर देगा उसी का अभिशेक करेगा तब इस नए साउसद भवन की प्रान प्रतिष्टा होगी यहां राजसभा काउंसिल सब्स्रेट्स हैं एक ऐसी ववस्ता है जो भारत के फैडरल स्रक्चर को बल देती है राष्ट के विकास के लिए राज्य का विकास राष्ट के विकास के लिए राज्य का विकास राष्ट की मजबूती के लिए राज्य की मजबूती राष्ट के कल्यार के लिए राज्य का कल्यार इस मुलभुत सिध्धान के साथ काम करने का हमें प्रान लेना है पीडी दर पीडी आने वाले कल में जो जन प्रतिश्थी यहां आएंगे उनके सथ्पत लेने के साथ ही प्रान प्रतिश्था के इस महायग्य में उनका योगदान शुरू हो जाएगा इसका लाप देश के कोटी कोटी जनों को होगा संसत की नई इमारत एक ऐसी तपोस्थली बनेगी जो देश वाचियों के जीवन में खुशाली लाने के लिए काम करेगी जन कल्या का काम करेगी